पाकिस्तानी सैनिकों के हमले में पांच भारतिय सैनिकों के शहीद होने, एकिकरत आंध्रा की मांग साइथ विभिन मुत्तों पर सदस्यों के भारिश और शरावे के करण लोगसभा की कारवाई शुरू होने के कुछी मिनट बाद दोफेर बारा बजे तक के लिए हुई इस् चौकी पर हुए पाकिस्तानी सैनिकों के हमले में पांच भारतिय सैनिक शहीद, प्रधानमत्री डॉक्र मनमहन सिंग ने साथ महीने पहले शुरू की गई पृतक्ष अंतरन योजना की कलकी समिक्षा, बैठक में योजना को चलाने में आ रही दिकतों और विभिन जिलों मे पर मिली भगत का अरोप लगाया गया था, केरल में इडूकी और उसके आसपास की जिलों में तेज बारिश, बुसकलन और मकान महने की घटनाओं में एक दरजन से ज्यादा लोगों की मत, बारिश से सबसे ज्यादा नुकसान पहाड़ियों की ढहलानों पर बने मकानों को ह पिछले दो दिनों से इलाके में लगातार हो रही बारिश के करण हुआ काफी नुकसान, असम में स्वाहित साशी राजिक के लिए 11 संग्ठनों के एक संव्यूक्त फोरम की संव्यूक्त कारी समीति ने हिंसा को बंद कर वारता करने के लिए मुख्यमंतिर तरुन गोगई क प्रस्ताव का स्वागत किया इस संग्ठन के वित्व सचिव ने कहा कि अगर सरकार उनके गिरफतार नेताओं को रिहा कर देती है तो वे बादचीत के लिए तयार है अमेरिका ने अफ्रीकी मुल्कों समयत अपने 19 दूतावासों और वार्णी दूतावासों को 10 अगस्त के लिए किया बंद ये कदम अलकायदा के आतन की हमलों के आशंका के मत्यनजर उठाया गया ओबामा परशाषन ने इस से पहले एक दिन के लिए 22 दूतावासों और वार्णी दूतावासों को बंद किया था पाकिस्तान में मुस्लाधर बारिश और बाड के कारण पिछले तीन दिनों में 99 लोगों की हुई मौत तर्टे शेर कराची सबसे बुरी तरह से प्रभावित अमेज़न के मालिक जैफ बेजोस ने अमेरिका के प्रतिश्चे सक्पार वाशिंग्टन पोस्ट को 200 मिलियन डॉलर में खरीदने पर जताई सहमती बेजोस ने सक्पार और इसके आन्य संपतियों को व्यक्तिकत रूप से खरीदा ग्रहाम परिवार पिछले 80 साल से सक्पार के मालिक थे फिलिपिन्स के तक्षिन शेर काटा पोटो में हुए एक शक्तिशाली बम स्पोर्ट में कम से कम 6 लोग मारे के और 29 लोग हुए गायल काटा पाटो शेर के सिंसुवात एवेन्यू के पास मुख्य सडक पर ये धमाका हुआ ग्रीस की राजधानी एथेंस के निकट जंगलों में लगी आग की लफटें तेज हवा के करण अगल बगल के घरों तक पहुँची